नमस्कार, बहुत स्वागत आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. तो शुरुआत कर रहे हैं अगले दिन की और आज दिनांक 28 अक्टूबर है। बस चंद दिन और शेष जब परमपिता परमेश्वर की कृपा, मां लक्ष्मी की अनुकंपा आप तक पहुंचेगी। आज रमा एकादशी है। श्री हरि विष्णु की कृपा को प्राप्त करते हुए स्वयं को निष्पाप करने का एक विशेष अवसर ईश्वरीय अनुकंपा से आपको प्राप्त होगा। राशिगत तरीके से हम बताएंगे कि आज रमा एकादशी के दिन कैसे स्वयं को निष्पाप किया जा सकता है। ये एक बड़ा अवसर होता है, हर किसी के लिए ये अवसर प्रकृति नहीं देता। बहुत लोग राशिफल देखबे नहीं करेंगे, बहुत लोग चार दिन बाद देखेंगे। तो ऐसी स्थिति जब आए, ऐसा अवसर जब आए, तो कैसे इस अवसर का लाभ लिया जाए, जानकारी देंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। कार्तिक माह कृष्ण पक्ष एकादशी तिथि है आज, रमा एकादशी, सुबह सात बजकर पचास मिनट तक। इसके बाद द्वादशी तिथि का उदय रहेगा। चंद्रमा आज भी सिंह राशि में ही प्रवेश किए हुए हैं। योग रहेगा ब्रह्म, तदनुसार दिनांक 28 अक्टूबर दिन सोमवार। सोमवार के दिन राहु काल का समय सुबह साढ़े सात से नौ और गुलिक काल का समय दोपहर एक तीस से तीन बजे तक। राहु काल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित है। कोई भी नया और शुभ काम इसमें नहीं किया जाता। गुलिक काल का समय एक ऐसा समय जब आप किसी भी नए और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं। हर कार्य आपके बन जाते हैं, शुभता आपको अवश्य प्राप्त होती है। आइए अब बात कर लेते हैं आज के भविष्यवाणी का, आज के पूरे दिन का हाल और रमा एकादशी स्पेशल महा उपाय। आइए जानते हैं आज की भविष्यवाणी।
मेष राशि, चूंकि पंचम के चंद्रमा का आज सूर्योदय आपके लिए अनुकूल अवसर दे रहा है, आपके लिए सकारात्मक अवसर दे रहा है, तो आज आपको कुछ बड़ी शुभता प्राप्त होगी। पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में सुधार हो रहा है। व्यापार आपके लिए थोड़ा सा टफ है, मुश्किलें दे रहा है, बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर कुछ अच्छे परिणामों की तरफ इशारा करता है, सकारात्मक परिणाम देता है। सरकारी क्षेत्र उतार चढ़ाव बढ़ा रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर पर सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, हर कदम पर आपके लिए सकारात्मक परिणाम देगा। पति पत्नी के बीच तालमेल अद्भुत है, संतान संबंधी बड़े फैसले होंगे, कुछ बड़ी शुभता आपको प्राप्त होगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी की शिकायत, पेट की समस्या और किडनी की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पे हल्दी का तिलक लगाकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। वृषभ राशि, पढ़ाई में कहीं किसी प्रकार की रुकावट नहीं आएगी। शिक्षा आपके लिए एक आदर्श की तरह आज स्थापित करेगा। व्यापार अनुकूल है, अवसर प्राप्त होंगे, बिजनेस में सकारात्मक ऊर्जा आपको अवश्य मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए उतार चढ़ाव बढ़ा रहा है। प्राइवेट सेक्टर में कई प्रकार से आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। सरकारी क्षेत्र कुछ संभल कर चलने की ज़रूरत है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ संभल कर चले। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल अनोखे तरह से बैठ रहा है, चिंता बिल्कुल भी न करें। स्वास्थ्य के मामले में खांसी की शिकायत, पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज रमा एकादशी, वृषभ राशि, हल्दी और शहद मिक्स करके कंठ पर लगाएं। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः इक्कीस बार जाप कर लें। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मिथुन राशि, थर्ड हाउस में चंद्रमा का प्रवेश, पढ़ाई के लिए गजब का उतार चढ़ाव, शिक्षा में आपके लिए अनुकूल स्थिति, अनुकूल अवसर।
व्यापार थोड़ा सा टफ सिचुएशन में है, बिजनेस पर फोकस करने की आवश्यकता है। व्यापार आपके लिए आज कष्ट साध्य रहेगा। प्राइवेट सेक्टर आपको आज सकारात्मक परिणाम प्राप्त कराएगा। शुभ स्थितियां प्राइवेट सेक्टर वालों को प्राप्त होंगी। अवसर अच्छे मिल रहे हैं। सरकारी क्षेत्र एक नया आरंभ दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता हर कदम पर आज आपको प्राप्त होगी। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, अनोखा अवसर दे रहा है, पति पत्नी का साथ मिलेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में खांसी की शिकायत हो सकती है आज। मिथुन राशि, उपाय क्या करना है? रमा एकादशी स्पेशल प्रयोग, भगवान श्री हरि का ध्यान करें और केले के पौधे को हल्दी मिश्रित जल दे दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 50। कर्क राशि, द्वितीय भाव में चंद्रमा का प्रवेश है। पढ़ाई हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल, शिक्षा में सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति है। व्यापार आपके लिए थोड़ा सा टफ है, बिजनेस पर फोकस करने की आवश्यकता है, केंद्रित करें बिजनेस पर। अब लापरवाही करेंगे तो कहाँ से चलेगा। कर्क राशि, प्राइवेट सेक्टर में यात्रा का विशेष लाभ मिलेगा। आपके लिए यात्रा का सुखद आश्चर्य प्राप्त हो रहा है। सरकारी क्षेत्र कुछ नए आरंभ की तरफ इशारा करता है, शुभ स्थितियों की तरफ इशारा करता है। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के साथ तालमेल अच्छा है, सपोर्ट मिलेगा, लाभ के अवसर बनेंगे। स्वास्थ्य के मामले में लीवर की समस्या और आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? कर्क राशि, रिंग फिंगर में हल्दी और देशी घी लगाकर अपने नाभि को स्पर्श कर दें। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। सिंह राशि, चंद्रमा आपकी राशि में प्रवेश किया और आपके लिए बहुत सारे रास्ते खोल दिया। आज भाग्य आपका प्रबल रहेगा, आपके लिए बहुत अनुकूल अवसर दे रहा है, सकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नए अवसर की प्राप्ति कराएगा, शुभ स्थितियां आपके साथ हैं। सरकारी क्षेत्र इधर उधर से आपको उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है।
दाम्पत्य जीवन की बात करें तो थोड़ा सा मानसिक द्वंद्व बढ़ सकता है, सावधानी बरतने की जरूरत है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, किडनी की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? दाहिनी हथेली पर गुलाब जल ले लें, एक चुटकी हल्दी मिलाएं, ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः या ओम विष्णवे नमः कहते हुए तुलसी के पौधे के नीचे डाल दें। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत 55। कन्या राशि, द्वादश स्थान पर चंद्रमा का संचरण आज 28 तारीख को। पढ़ाई में आपके लिए शुभ अवसर मिल रहे हैं, शिक्षा की चिंता न करें। व्यापार कई तरह से आपको माइनस प्लस दे रहे हैं, बिजनेस पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ इधर उधर की बातों से चंचलता प्रदान कर रहा है, सावधानी बरतें। सरकारी क्षेत्र कई प्रकार से आपके लिए एक अलग जोन तैयार करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर पर बहुत फोकस करें। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी का साथ मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है, हर तरह से आपके लिए अनुकूल स्थिति रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में खांसी जुकाम की शिकायत, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? रमा एकादशी स्पेशल प्रयोग कन्या राशि। आज प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक लगाकर केले की 3 परिक्रमा कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत 52। तुला राशि, चंद्रमा की स्थिति आई अब एकादश भाव में। उतार चढ़ाव से युक्त आज का दिन रहेगा, बहुत अच्छा दिन रही है। शिक्षा में अधूरापन है, व्यापार लेकिन आपके लिए आज रिस्क दे करके कुछ बहुत बड़ा कराएगा। बिजनेस में आपको चिंता नहीं करना है। प्राइवेट सेक्टर नेक्स्ट जोन में लेके जाता है, प्राइवेट सेक्टर में सकारात्मक जोन में लेके जाता है। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा इधर उधर की बातों में आपको उलझाएगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल की कमी है, संभल कर चलने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि, डाइजेशन की दिक्कत, खांसी जुकाम की शिकायत होगी। क्या उपाय करना है? ओम विष्णवे नमः 108 बार इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत 52। वृश्चिक राशि, चंद्रमा की स्थिति बहुत मोहब्बत के साथ आ गई। किस भाव में? चंद्रमा की स्थिति आ गई अब दसम भाव में।
आपके लिए कुछ अच्छा होने जा रहा है। पढ़ाई में कुछ बड़ा सकारात्मक प्रभाव रहेगा। शिक्षा आपके लिए अनुकूल रहेगा। व्यापार कई तरह से परेशान करेगा। बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, संभल कर चलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर एक नए जोन में आपको लेकर जाता है, अनुकूल जोन रहेगा। सरकारी क्षेत्र इधर उधर की चीज़ों से आपको परेशान कर रहा है, संभल कर चलेंगे तो चीज़ें आप मैनेज कर लेंगे। दाम्पत्य जीवन, वृश्चिक राशि, सप्तमेश शुक्र की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, शुगर की दिक्कत आज हो सकती है, संभलें। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पे थोड़ा सा पीला चंदन लगाइए और ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः का 108 बार जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। धनु राशि, चंद्रमा आ गए नवम भाव में, अनुकूल अवसर की प्राप्ति हो रही है। शिक्षा के मामले में कुछ बड़ा और सकारात्मक होने जा रहा है। शिक्षा की स्थिति अनोखी है। व्यापार अकस्मात किसी मोड़ पर आपको परेशान कर सकता है। बिजनेस पर कंसंट्रेट करें, आपके लिए कुछ इधर उधर से विषय अंतर में आ जाएगा। प्राइवेट सेक्टर हर तरह से अनुकूल है। अकस्मात किसी मोड़ पर आपको कुछ परेशानी हो सकती है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया आरंभ दे सकता है। आज नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होगा। सरकारी क्षेत्र थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव दे रहा, लेकिन दोपहर के बाद कार्य क्षेत्र में आपका दबदबा रहेगा, कुछ नया आरंभ हो सकता है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्टिव रहेगा, अनुकूल रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और लीवर की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? रमा एकादशी स्पेशल प्रयोग धनुराशि, गौशाला में आज कुछ फल सब्जी दान कर दीजिए या किसी गाय को अपने हाथ से खिला दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत पचपन। मकर राशि, आठवें का चंद्रमा आया, मानसिक द्वंद्व देगा आज, मन बेचैन रहेगा, मन में कुछ भी ख्याल आते जाते रहेंगे।
शिक्षा में पूर्णता की कमी है, पढ़ाई नहीं हो पा रही है आज, कुछ न कुछ उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। व्यापार आपके लिए अनुकूल प्रभाव देगा, बिजनेस में आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, कुछ बड़ा और सकारात्मक हो रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छे परिणामों की तरफ इशारा करता है, सकारात्मक परिणाम की तरफ इशारा करता है। सरकारी क्षेत्र अंतर्द्वंद देगा, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल की कमी रहेगी, थोड़ा संभल कर चलें। स्वास्थ्य के मामले में खांसी की शिकायत, पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? मकर राशि, गुलाब जल और हल्दी उल्टी हथेली पर लेकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए तुलसी के नीचे डाल दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत बावन। आइए आगे बढ़ते हैं, चर्चा करेंगे अगली राशि कुंभ की। सातवें में चंद्रमा आए, शिक्षा की स्थिति को जागृत किए, पढ़ाई में आपके लिए उत्तम परिणाम दिए, व्यापार के लिए कष्ट दे रहे हैं, बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, अकस्मात कुछ उतार चढ़ाव बढ़ाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत कुछ सकारात्मक दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर कुछ बहुत सकारात्मक परिणामों के साथ आगे बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन अकस्मात कुछ उतार चढ़ाव दे रहा कुंभ राशि वालों के लिए, चूंकि सातवें में चंद्रमा की स्थिति है। स्वास्थ्य के मामले में हड्डियों की समस्या, लीवर की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज रमा एकादशी स्पेशल प्रयोग, अपने कंठ पर हल्दी का तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत बावन। अगली राशि अंतिम राशि मीन, चंद्रमा की स्थिति छठे भाव में, जागृत स्थिति है, पढ़ाई अच्छी कर लेंगे आप, शिक्षा में किसी प्रकार की रुकावट परेशानी नहीं है। एक अलग जोन में शिक्षा का प्रभाव जाएगा। व्यापार तकलीफ देगा आज, बिजनेस पर बहुत अच्छी स्थिति नहीं दिखाई देती। प्राइवेट सेक्टर अचानक कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव बढ़ाएगा, संभल कर चलने की जरूरत है। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक स्थितियों के साथ आगे जा रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में आपका मन कार्यक्षेत्र में लगेगा और दबदबा भी बनेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी का साथ मिलेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, कहीं ना कहीं कुछ बड़ा करने का अवसर प्राप्त होगा। स्वास्थ्य के मामले में खांसी जुकाम की शिकायत, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम विष्णवे नमः, विष्णवे नमः, विष्णवे नमः। सात बार इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत पचपन। राशियों की स्थिति के उपरांत आज रमा एकादशी स्पेशल प्रयोग हमने बताया आपको राशियों के अनुसार। आपको बता दें कि 10 और 11 नवंबर को जयपुर में मुलाकात करने का अवसर मिल रहा है। आप मिल सकते हैं, कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। आगे बढ़ेंगे और अब चर्चा करते हैं आज के स्पेशल महाशुभ सक्सेस की की। रमा एकादशी स्पेशल प्रयोग मध्यमा पर शहद लगा लीजिए और कंठ पर स्पर्श करिए तीन बार, फिर यही हल्दी लगाइए और कंठ पर तीन बार स्पर्श करिए। आज का ये सक्सेस की है। चलते चलते अब चर्चा आज का भाग्याक्षर। मेष, प, वृषभ, का, मिथुन, या, कर्क, सा, सिंह, भा, कन्या, जा, तुला, हा, वृश्चिक, न, धनु, गा, मकर, खा, कुंभ, चा, मीन, ला। नोट कर लें इन्हें, सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रखें। और अब आगे बढ़ेंगे और अब अंतिम पड़ाव आज दिनांक 28 अक्टूबर को पैदा हुए लोगों के लिए आयुष्मान भव है। ऐसे लोग जो 28 अक्टूबर को जन्म पाए हैं उनके लिए विशेष उपाय रहेगा। इंडेक्स फिंगर में हल्दी लगाकर पीपल को तीन बार स्पर्श करिए, रुद्राभिषेक करवाइए, एक माला गायत्री मंत्र का जाप और किसी सफाई कर्मचारी को जूता चप्पल का दान करिए। आज जिसकी मैरिज एनिवर्सरी है, किसी जरूरतमंद को खाना खिला दें, पति पत्नी, किसी कन्या के विवाह में मदद करें और एक माला गायत्री मंत्र का जाप करें। बस आज के अंक में इतना ही। अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें और मुलाकात करते हैं अभी प्रथम सप्ताह, गाजियाबाद। धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।